Morning students, today we are going to study synonyms in English grammar. Synonyms क्या होते हैं? Synonyms आपने हिंदी में भी पढ़े हैं, है ना, जिनको क्या कहा जाता है? पर्यायवाची या समानार्थक शब्द, ठीक है, समान अर्थ देने वाले शब्द, ठीक है ना। तो इंग्लिश में इनको क्या बोलते हैं? Synonyms बोलते हैं। इसकी डेफिनेशन देखिए। Synonym is a word having the same or nearly the same meaning as another in the language. Synonym एक ऐसा वर्ड होता है जिसका सेम मीनिंग होता है या समान अर्थ निकलता है, ठीक है, आ, दूसरे जो वर्ड होते हैं लैंग्वेज में, है ना, उसी के समान इसका भी अर्थ निकलता है, है ना। तो एक समान अर्थ वाले जो शब्द होते हैं उनको क्या कहा जाता है? Synonyms कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर कुछ Synonyms है, जैसे फर्स्ट वर्ड दिया है अडोर। अडोर का क्या होता है? वर्शिप, मतलब एक ही अलग अलग शब्द है लेकिन उनका अर्थ कैसा है? समान है, ठीक है। तो अडोर मीन्स क्या होता है? पूजा करना। वर्शिप मीन्स भी क्या होता है? पूजा करना, ठीक है। सेकेंड ब्लेम, ब्लेम मीन्स होता है आरोप लगाना, ठीक है। एक्यूज मीन्स भी वही होता है, आरोप लगाना, है ना। नेक्स्ट है कैंडिड। कैंडिड का क्या होगा? ऑनेस्ट। एक शब्द के मतलब कि कई सारे सिनोनिम हो सकते हैं, ठीक है। तो कैंडिड मीन्स क्या होता है? ईमानदार, है ना। तो ऑनेस्ट मीन्स भी वही होता है। अर्न, अर्न या गेन, ठीक है, दोनों का मीन क्या होता है? आ, प्राप्त करना या कमाना, ठीक है। फियर का क्या होगा? टेरर। फियर मीन्स डर, टेरर मीन्स भी क्या होता है? डर या भय, ठीक है। हरास का क्या हो जाएगा? अनॉय, है ना, चिढ़ना, क्रोधित होना, है ना, गुस्सा आना, गुस्सा होना, ठीक है, ये इनके मीनिंग होते हैं। फिर ये आइडल, आइडल का क्या हो जाएगा? लेजी। आइडल मीन्स सबको पता है, आलसी, ठीक है, लेजी मीन्स भी वही होता है। नेक्स्ट है लॉयल, लॉयल का होगा फैथफुल। लॉयल और फैथफुल दोनों का मीन क्या होता है? वफादार, ठीक है। नेक्स्ट है एग्री, एग्री का हो जाएगा असेंट, है ना, मतलब कि अनुमति देना, स्वीकार, सहमत होना, ठीक है, इस तरीके से। बारेन का इनफर्टाइल, बारेन मीन्स होता है बंजर, ठीक है। तो इनफर्टाइल मीन्स भी क्या होता है? जो जमीन उपजाऊ ना हो या जो उपजाऊ ना हो उसको कहा जाता है इनफर्टाइल, मतलब बंजर, ठीक है, दोनों का सेम मीनिंग है। नेक्स्ट काम, काम का हो जाएगा क्वाइट। काम और क्वाइट दोनों का मीन क्या होता है? शांत, शांति, ठीक है। नेक्स्ट डल, डल का होगा ग्लूमी, मीन्स धुंधला, भद्दा जो रहता है ना उसको कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट थर्टीन ईगर, ईगर का क्या होगा? कीन। ईगर मीन्स उत्सुक, ठीक है। कीन मीन्स भी वो होता है तीव्र इच्छा होना किसी चीज के लिए, है ना। नेक्स्ट है वाइस, वाइस का हो जाएगा प्रूडेंट, है ना, चतुर, वो चतुर नहीं बुद्धिमान, ठीक है। स्लाई का क्लेवर, इन दोनों का मीन होता है चतुर, चालाक, धूर्त, ठीक है। आपको इन पर्यायवाची शब्दों को अपनी इंग्लिश Grammar की फेयर कॉपी में लिखना है, है ना, डेफिनेशन भी लिखना है एंड लर्न करना है। Thank you.